Hello friends, welcome to swingtrade. Friends, आज की वीडियो में हम बात करेंगे जगदम्बा पॉलीमर लिमिटेड कंपनी के बारे में। इस कंपनी का टोटल एनालिसिस करेंगे, इसके बेस पे चार्ट एनालिसिस भी करेंगे। तो इसमें हम देखेंगे ये स्टॉक में क्यों करेक्शन चल रहा है और इसका जो सपोर्ट है कौन सा लेवल पे स्टॉक बिल्कुल रोक सकता है और हम कौन सा लेवल पे एंट्री करके चलना चाहिए। अगर किसके पोर्टफोलियो में ये स्टॉक है तो उनको आगे के लिए क्या करके चलना चाहिए। ठीक है फ्रेंड्स, अभी वीडियो में आगे उसका एनालिसिस करेंगे। अगर आप इस चैनल पे नया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। उसके साथ में अगर आपके पोर्टफोलियो में अगर कोई भी स्टॉक है तो उसका अगर एनालिसिस देखना चाहते हैं यहाँ पे आके जरूर विजिट कर सकते हैं एनालिसिस। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। अगर हम जगदम्बा पॉलीमर कंपनी के बारे में बात करेंगे, ये एक माइक्रो कैप का जो स्टॉक है जो कि 818 करोड़ का मार्केट कैप है, एक छोटा सा स्टॉक है। तो इसके बारे में मैंने भी एक बार वीडियो बनाया था, जब स्टॉक भागे जा रहा था उस टाइम पे मैंने वीडियो भी बनाया था कि बताया था कि ये स्टॉक में कितना बड़ा रिटर्न दे रहा है। देखिए, तो अभी ये स्टॉक में उस टाइम पे जिस हिसाब से भाग रहा था उस टाइम पे काफी सारा फ्रेंड ने उस टाइम पे एंट्री किए थे। तो मेरे हिसाब से कभी भी स्टॉक भागते हैं ना उस टाइम पे आपको एंट्री नहीं करना चाहिए। ठीक है, ये जो छोटा छोटा माइक्रो कैप स्टॉक होता है ना उस टाइम पे जब लगातार अपर सर्किट लगाता है उसको, उस स्टॉक को तभी हमें अवॉइड करना चाहिए। और हर एक स्टॉक का एक प्राइस होता है, एक कंपनी का एक हर एक, एक बढ़िया सा प्राइस होता है, उसी प्राइस पर हमें एंट्री करके चलना चाहिए। ऐसा नहीं कि कोई भी प्राइस पे हम स्टॉक को बाय कर सकते हैं। ठीक है, तो अभी देखिए स्टॉक का अगर पी की बात करेंगे, यहाँ पे 14.6 का पी है, आरओसी 37 है जो कि बहुत बेहतरीन है, और प्रमोटर का होल्डिंग 73% का प्रमोटर का होल्डिंग है। अभी अगर कंपनी में अगर ऑल टाइम हाई की बात करेंगे, यहाँ पे सत्रह का ऑल टाइम हाई है। अभी 934 के पास में अभी स्टॉक ट्रेडिंग हो रहा है, जो कि अभी बढ़िया सा वैल्यूएशन पे स्टॉक चल रहा है। और ये जो कंपनी है इसका रिजल्ट के बारे में अगर बात करेंगे, यहाँ पे रिजल्ट देखिए, यहाँ पे सेल्स तो बढ़िया से ग्रोइंग होते जा रहा है, सेल्स में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, सेल्स बढ़िया से ग्रोइंग होते जा रहा है, जो कि 85 करोड़ है लास्ट सितंबर में। अभी लास्ट 2020 का अगर सितंबर में हम देखेंगे तो यहाँ पे 70 करोड़ का सेल्स था। सेल्स में तो बढ़िया सा इंप्रूवमेंट नजर आ रहा है, लेकिन अगर हम क्वार्टर टू क्वार्टर देखेंगे तो यहाँ पे बिल्कुल एक गिरावट नजर आ रहा है, जो कि 96 करोड़ का था, यहाँ पे 85 करोड़ का हुआ है। अगर हम इस हिसाब से अगर हम प्रॉफिट की बात करेंगे, सितंबर 2020 को यहाँ पे 9 करोड़ का प्रॉफिट था, यहाँ पे सितंबर 2021 को तो यहाँ पे 14 करोड़ का प्रॉफिट है। ईयर ऑन ईयर तो बहुत बढ़िया सा परफॉर्म किया है। अगर हम क्वार्टर ऑन क्वार्टर की बात करेंगे तो यहाँ पे गिरावट नजर आ रहा है, लेकिन लास्ट चार क्वार्टर का अगर हम प्रॉफिट देखेंगे जो कि सबसे हाईएस्ट है 56 करोड़ का यहाँ पे नेट प्रॉफिट है। अगर हम सेल्स की बात करेंगे 314 करोड़ का सेल्स है, जो कि सबसे हाईएस्ट है, जो बहुत बढ़िया सा डाटा पेश किया है। लेकिन अगर आप स्टॉक की सीएजीआर देखेंगे, यहाँ पे देखिए फाइव इयर्स में 63% का सीएजीआर अभी भी दिया है।
ऐसा नहीं है कि स्टॉक का सीएजीआर ऐसे ही भाग रहा है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। यहाँ पे देखिए कंपाउंडिंग अगर आप देखेंगे प्रॉफिट ग्रोथ, प्रॉफिट ग्रोथ भी बढ़िया से यहाँ पे ग्रो हुआ है। फाइव इयर्स में 52 परसेंटेज का सीएजीआर के हिसाब से प्रॉफिट ग्रोथ भी यहाँ पे हुआ है। तो यहाँ पे टेन इयर्स में 42 परसेंटेज का सीएजीआर रिटर्न दिया है। अगर आरओई की बात करेंगे, आरओई भी बहुत बढ़िया से परफॉर्म किया हुआ है, ठीक है। और जहां तक का हम रिवर रिजर्व की बात करेंगे, रिजर्व तो हमेशा ग्रोइंग होते जा रहा है। अगर मार्च 2021 को देखेंगे, यहाँ पे 132 करोड़ का रिजर्व था, अभी अगर देखते हैं यहाँ पे एक करोड़ का रिजर्व है। रिजर्व तो बहुत बढ़िया से ग्रोइंग हो रहा है। तो उसी हिसाब से अगर प्रमोटर का होल्डिंग भी देखेंगे, यहाँ पे 73 परसेंटेज का प्रमोटर का होल्डिंग है, जो कि हमें डरने का बिल्कुल जरूरत नहीं है। मैक्सिमम होल्डिंग प्रमोटर के पास में है। अगर हम डीआईए के पास में देखेंगे, यहाँ पे फोर परसेंटेज का डीआईए के पास में होल्डिंग है। यहाँ पे एफआई का आज सच कोई होल्डिंग नहीं है, क्योंकि एक छोटा सा माइक्रो कैप स्टॉक है, तो ये सारे स्टॉक में उनका रुचि नहीं रहता है। माइक्रो कैप स्टॉक में उनका एंट्री ज़्यादातर नहीं होता है। पब्लिक के पास में ट्वेंटी टू परसेंटेज का स्टेक है। तो इस हिसाब से अगर हम देखेंगे इस स्टॉक में कितना परसेंटेज का करेक्शन आ चुका है। फ्रेंड्स, और एक चीज़ मैं बताना चाहूँगा, आज के दिन में जिस हिसाब से मार्केट में करेक्शन हुआ है, यहाँ पे ये जो यहाँ पे एक वीडियो मैंने बनाया था, कौन सा स्टॉक के बारे में फ्रेंड्स, आज एक स्टॉक में करेक्शन चल रहा था, वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा लोग ने डरे हुए हैं। तो मेरे हिसाब से ये एशियन ग्रेनाइट के शेयर में आज गिरावट जरूर देखने को मिला है, जो कि छः सात परसेंट का करेक्शन हुआ है। फ्रेंड्स, ये सब स्मॉल कैप स्टॉक होता है ना, उसमें गिरावट होता ही है, तो ठीक है, आपको बिल्कुल पैनिक मत कीजिए, कंपनी कोई बुरा नहीं है, तो यहाँ पे आपको रिटर्न मिलेगा, ठीक है। अगर आप ऐसे बात करेंगे तो मतलब Stock Market में अगर गिरावट को अगर आप इतना सीरियस ले लेंगे तो फिर प्रॉब्लम होगा ही। आप स्टॉक को होल्ड कीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है स्टॉक में, ठीक है। तो कभी-कभी मार्केट में डराया जाता है, ठीक है ना, आपको निकालने के लिए डराया जाता है, तो उस टाइम पे आप अगर सेल कर देंगे पैनिक में, तो हो सकता है उसके एक महीने के बाद में, पंद्रह दिन के बाद में, एक हफ्ते के बाद में स्टॉक फिर अपर सर्किट लगने लगेगा, फिर उस टाइम पे आप फिर परेशान हो जाएंगे मैं सेल करने के बाद में स्टॉक भागने लगा, ठीक है। ये स्टॉक को होल्ड कीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है कंपनी में, ठीक है, बढ़िया सा प्रॉफिट ग्रोथ भी दिखा रहा है। चलिए अभी पॉइंट पे आ जाते हैं। अगर हम जगदम्बा के बारे में बात करेंगे, यहाँ पे देखिए कितना परसेंटेज का करेक्शन हो चुका है। यहाँ पे एक 47 परसेंटेज का करेक्शन हो चुका है। अगर आप इस हिसाब से देखेंगे स्टॉक को, देखिए स्टॉक कभी भी 200 डे मूविंग एवरेज को कभी भी यहाँ पे रिस्पेक्ट नहीं कर रहा था। अगर आप देखेंगे तो इस हिसाब से जब कोरोना हुआ था उसके बाद में यहाँ पे 200 डे मूविंग एवरेज को टच किया था, नहीं तो अभी आके 200 डे मूविंग एवरेज को टच किया, तो मतलब यहाँ पे दो साल लग गया आने में। ये स्टॉक में कोई प्रॉब्लम नहीं है, देखिए बहुत बड़ा Multibagger रिटर्न दिया। आप इस हिसाब से अगर देखेंगे स्टॉक का प्राइस के हिसाब से, देखिए 2010 को यहाँ पे तीन रुपए का करीबन ट्रेड हो रहा था, अभी देखिए 1000 के पास में, मतलब 933 के पास में, मतलब 300 टाइम्स रिटर्न दिया है, ठीक है ना। तो यहाँ पे अगर किसी ने एक लाख रुपए इन्वेस्टमेंट किया होता ये स्टॉक में 2009 को 2010 को, तो अभी उसका तीन करोड़ का कैपिटल हो चुका होता है, ठीक है ना। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि Stock Market में पैसा नहीं बनता है, पैसा बढ़िया से बनता है। अगर पेशेंस के साथ में अच्छा सा स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करेंगे तो पैसा तो बनेगा, ठीक है। ऐसा नहीं कि मतलब ओनली लॉन्ग टर्म में बनता है, swingtrade में भी बहुत अच्छा पैसा बनता है, ठीक है। हर एक ढाई साल तीन साल में पोर्टफोलियो डबल होता है swingtrade में भी, कोई प्रॉब्लम नहीं, हंड्रेड परसेंट गेन मिलता है। एक साल में अगर बात करेंगे, एक साल में भी थर्टी परसेंटेज का गेन मिलता है। यहाँ पे देखिए, तो मुझे ऐसा लगता है ये स्टॉक में अगर आपका होल्डिंग है फ्रेंड्स, इसको होल्ड कीजिए, क्योंकि कंपनी कोई बुरा नहीं है, कंपनी की बढ़िया सा ग्रोइंग कंपनी है। अगर हम देखेंगे कंपनी का बिजनेस जिस हिसाब से ग्रोइंग हो रहा है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप स्टॉक को होल्ड करके चल सकते हैं। लेकिन स्टॉक का क्या होता है, कभी-कभी ओवर वैल्यू हो जाता है, जो जब स्टॉक इतना बड़ा सा रिटर्न देता है उसके बाद में करेक्शन भी होता ही है। अगर आप इस हिसाब से अगर देखेंगे एक साल में भी फिफ्टी, फिफ्टी परसेंटेज का रिटर्न दिया है, तीन साल में यहाँ पे forty eight percent C A G R return दिया है, पांच साल में अगर बात करेंगे यहाँ पे सिक्सटी थ्री परसेंटेज का रिटर्न दिया है सी ए जी आर। तो एक बहुत बढ़िया सा रिटर्न होता है इस चीज़ का, ठीक है ना। तो इस हिसाब से अगर आपका पोर्टफोलियो में है तो आप इसको होल्ड करके चलिए। अगर आपको इस स्टॉक को लेना है, अगर बाय करना चाहते हैं लॉन्ग टर्म के लिए तो भी बाय करके चल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है कंपनी में, आपको बहुत बढ़िया से आगे भी ऐसे ग्रोथ दिखा सकता है। लेकिन इन्वेस्टमेंट, छोटा इन्वेस्टमेंट करना है, क्योंकि ये स्मॉल कैप एक माइक्रो कैप स्टॉक होता है, ये स्टॉक में ज़्यादा इन्वेस्टमेंट मत कीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपका पोर्टफोलियो का वन परसेंटेज इन्वेस्टमेंट कीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आप ये swingtrade के बारे में मुझसे पूछेंगे कि इसमें swingtrade का क्या अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि हमारा चैनल जो है swingtrade के लिए हम ज़्यादातर बात करते हैं। अगर आप swingtrade की बात करेंगे फ्रेंड्स, मुझे लगता है ये स्टॉक में तो आप यहाँ तक का एक टारगेट लेके चल सकते हैं, ठीक है। जो यहाँ तक का एक टारगेट है, अगर यहाँ तक का टारगेट आप कंसिडर करते हैं स्टॉक में, मुझे लगता है ये स्टॉक में टारगेट आपका सिक्स मंथ्स में अचीव हो सकता है, ठीक है। क्योंकि जहां तक का गिरावट था, गिरावट ऑलरेडी कवर हो चुका है, ठीक है। इमीडिएटली अगर गेन की बात करेंगे फ्रेंड्स, मैं आपको इमीडिएट गेन की बात करता हूं, यहां तक ये स्टॉक जा सकता है, ठीक है। जिस हिसाब से यहाँ पे कंसोलिडेशन हुआ है ना, बहुत बढ़िया सा एक कंसोलिडेशन मुझे दिखा रहा है, ठीक है। यहाँ पे एक बहुत बेहतरीन कंसोलिडेशन हुआ है। तो इस हिसाब से आपको अगर यहाँ पहले टारगेट तक अगर स्टॉक को लेके चलना है तो आपको पहला टारगेट तक कितना परसेंटेज का गेन मिलता है वो पहले बात करते हैं। अगर यहाँ पे स्टॉक में ग्यारह सौ तिरानवे तक लेके चलना है, 93 तक अगर लेके चलते हैं, यहाँ पे 27% का गेन आपको मिल सकता है, जो कि प्रोबेबिलिटी है स्टॉक में आपको मैक्सिमम थ्री मंथ्स में ये टारगेट अचीव हो जाएगा, ठीक है। थ्री मंथ्स में आपका टारगेट अचीव हो जाएगा। ऐसा अगर नहीं होता है, अगर फिर भी फोर मंथ्स फाइव मंथ्स लग जाता है तो भी कोई बुरा नहीं है, क्योंकि 27% का गेन का यहाँ पे आपको मिल रहा है। अगर नेक्स्ट टारगेट तक ये स्टॉक में आप बने रहते हैं, अगर एक साल तक भी बने रहेंगे तो अगर यहाँ तक का अगर ये टारगेट अचीव हो जाता है, ठीक है, 51% का गेन इसमें मिल सकता है। एक साल तक आप होल्ड कीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, यहाँ पे 51% का गेन मिल सकता है, ठीक है। मुझे ऐसा लगता है जरूर ये 51% का गेन मिल सकता है। लेकिन अगर आप बोले हैं कि नहीं मुझे तो भाई 51% का गेन नहीं चाहिए, मुझे ये स्टॉक में बने रहना है लॉन्ग टर्म के लिए और बहुत अच्छा से एंजॉय करना है स्टॉक का रैली को, तो ठीक है, तो भी कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैं तो इसीलिए बता रहा हूँ कि क्योंकि हमारा जो चैनल है हमारा swing trade बेस्ड चैनल है, तो इसी बेसिस पे मैं बता रहा हूँ। तो आप अपना रिस्क के हिसाब से ले सकते हैं। ये थ्री मंथ्स के लिए ले लीजिए, आपको ट्वेंटी सेवन परसेंटेज का गेन मिलेगा। अगर आप सिक्स मंथ्स के लिए लेके चलते हैं तो भी आपको फिफ्टी वन परसेंटेज का गेन मिल सकता है। अगर आपको सिक्स मंथ्स में टारगेट नहीं भी अचीव होता है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि हमारा फिफ्टी वन परसेंटेज का टारगेट है। अगर एक साल भी लग जाए कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन मुझे ऐसा लगता है ये स्टॉक में इतना दिन टाइम नहीं लगेगा, क्योंकि इसका पास्ट परफॉर्मेंस इसी हिसाब से दिखा रहा है। इस स्टॉक में ऑलमोस्ट यहाँ पे कंसोलिडेशन पूरा हो चुका है, ठीक है। और दूसरा एक स्टॉक के बारे में बात करेंगे, मैं एक एग्जांपल देना चाहूंगा फ्रेंड्स, ठीक है। मेरा एक फ्रेंड क्या किया था मैं आपको बताता हूँ। एक बार कभी बात हुआ था, उनका फ़ोन आया था मुझे, तो मैंने उनको बोला था उस टाइम पे, कभी-कभी मैं ऐसे फ़ोन यहाँ पे स्टॉक के बारे में बात करने का टाइम पे ये चीज़ भी बोल देता हूँ कि ये स्टॉक को आप लेके चल सकते हैं। मैंने भी कई बार बात किया, अगर आप पुराना वीडियो में, अगर आप पुराना सब्सक्राइबर होंगे तभी भी मैंने भी आपको बोला होगा कि यहाँ पे जेपी पावर में भी अपॉर्चुनिटी है, आप ले सकते हैं, ठीक है। तो वहाँ पे मेरा एक फ्रेंड ने क्या किया था, उसने भी यहाँ पे पोजीशन ले लिया था, ठीक है। अभी, अभी उनका फ़ोन आया अभी, ठीक है, आज मुझे फ़ोन आया कि मुझे बहुत बढ़िया सा प्रॉफिट हो रहा है तेरे बजट से, तो मुझे बहुत बढ़िया सा प्रॉफिट हो रहा है। मैंने कहा कि कितना आपने इन्वेस्टमेंट किए थे? वो बोला मैंने एक लाख रुपए लगा दिया था, ठीक है, जेपी पावर में, और मुझे अभी बढ़िया सा प्रॉफिट मिल रहा है। तो इसी, इसी हिसाब से इसी लेवल पे मैंने बताया था उनको, ठीक है। तो मैं जब लिया था, लेकिन मेरा जो टारगेट था, मैंने इस टारगेट को लिया था दस रुपए के हिसाब से, क्योंकि बुक वैल्यू इसका दस रुपए करीबन था, इस हिसाब से मैंने लिया था। जब इस हिसाब से अगर देखते हैं यहाँ पे हंड्रेड परसेंटेज का गेन मिल, मिल चुका है, और कितना, कितना मतलब कितना दिन में मिल चुका है, देखिए यहाँ पे एक फिफ्टी थ्री डेज में हंड्रेड परसेंटेज का गेन मिला है। ऐसा मैं बिल्कुल भी दावा नहीं कर रहा हूँ कि मैंने बोल दिया उन्होंने ले लिया गेन ले लिया, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। लेकिन उनसे क्या एक गलती हुआ है, मैं गलती को आपको सुधारना चाहता हूँ। मैंने यहाँ पे जब बोला था ये स्टॉक को ले सकते हैं हम, मैंने भी लिया था, मैंने बल्कि ये चैनल पे नहीं बताया था क्योंकि मुझे पता था कि यहाँ पे काफ़ी सारा कंट्रोवर्सी होने वाला है, तो मैंने नहीं बताया था। कभी वीडियो में एक बार बोल दिया था, तो उन्होंने फ़ोन किया था तो मैंने उनको बताया था। यहाँ पे इसका बुक वैल्यू देखिए, इसका बुक वैल्यू फिफ्टीन तक का था, मैंने उसको बोला था कि मैं दस रुपए तक इस स्टॉक को लेके चल सकता हूँ, लेकिन इसी हिसाब से अगर देखेंगे तो हमारा हंड्रेड परसेंटेज का गेन मिल चुका है इस हिसाब से। तो हमें अभी बिल्कुल प्रॉफिट अगर आप बुक करना है तो इमीडिएटली प्रॉफिट बुकिंग करके चल सकते हैं। मैंने अभी प्रॉफिट बुकिंग नहीं किया हूँ, बल्कि कर दूंगा यहाँ पे दस, दस रुपये तक जब आएगा तो उस टाइम पे प्रॉफिट बुकिंग कर लूंगा। लेकिन उन्होंने क्या गलती किया था वो मैं आपको बताना चाहता हूँ। उन्होंने क्या किया है, ये स्टॉक में वन लाख रुपीज़ का इन्वेस्टमेंट किया है, जबकि मैंने कभी भी ऐसे नहीं बोला है कि ऐसा स्टॉक में, पेनी स्टॉक में आपको वन लाख रुपए इन्वेस्टमेंट करना है। और उनका फिर कैपिटल का साइज मतलब पोर्टफोलियो का साइज कितना है, दो लाख रुपए का पोर्टफोलियो का साइज है। एक ही स्टॉक में उन्होंने फिफ्टी परसेंटेज का अलॉटमेंट किया है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं, नहीं करना फ्रेंड्स। क्यों मैं बोल रहा हूँ, हमेशा मैं हर एक वीडियो में आपको बोलता हूं कि पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफिकेशन रखिए, हर एक स्टॉक में आप मैक्सिमम फाइव परसेंटेज का इन्वेस्टमेंट करके चल सकते हैं। अगर कहीं पे रिस्की स्टॉक में बोलता हूं तो वहां पे वन परसेंट टू परसेंट इन्वेस्टमेंट कीजिए, उससे ज्यादा मत कीजिए, ठीक है। जहां पे ऐसे आपको लगता है कि बहुत बड़ा गेन मिल सकता है मुझे, तो उतना ही रिस्क लीजिए ना। जहां पे गेन भी होता है वहां पे रिस्क भी होता है, ये भी आपको जानना बहुत जरूरी है, ठीक है। चलो ठीक है, क्योंकि परफॉर्मेंस तो बहुत अच्छा दे रहा है, तो अभी हमने प्रॉफिट के हिसाब से जिस हिसाब से प्रोडक्शन लिया था इस हिसाब से हमारा प्रॉफिट आ चुका है। तो अभी अगर उनको प्रॉफिट करना है, मैंने उनको वही सलाह दिया, अगर आपको यहाँ पे एक लाख लाख रुपए आपने इन्वेस्टमेंट किया था फिफ्टी परसेंट आपका पोर्टफोलियो का, अभी तो आपको प्रॉफिट मिल चुका है, वो प्रॉफिट को अभी आप बुक कर लीजिए, ठीक है। मिनिमम आप तो प्रॉफिट बुक कर लीजिए। तो वहाँ पे उन्होंने प्रॉफिट बुकिंग करने के लिए मैंने उनको बोल दिया, क्योंकि टू मंथ्स में उनको हंड्रेड परसेंट का गेन मिल चुका है, और क्या चाहिए, ठीक है। यहाँ पे आप एग्जिस्ट हो सकते हैं, फिर से अगर गिरावट आता है तो फिर से एंट्री लीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन आपको मैक्सिमम पोर्टफोलियो का फाइव परसेंट इन्वेस्टमेंट करना है, आगे ऐसा गलती नहीं करना है, ठीक है। उनको भी मैंने यही चीज़ बोला, आपको भी आज वही चीज़ बोल रहा हूँ, हर एक स्टॉक में आपको फाइव परसेंटेज से ज़्यादा इन्वेस्टमेंट मत करना। अगर रिस्की स्टॉक है जहाँ पे ज़्यादा गेन का प्रोबेबिलिटी है, फिर भी वो स्टॉक में अगर रिस्की स्टॉक है तो वो स्टॉक में ज़्यादा से ज़्यादा टू से टू परसेंट तक इन्वेस्टमेंट कीजिए पेनी स्टॉक में, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। Stock market में आए हैं, रिस्क ले सकते हैं, रिटर्न भी मिल सकता है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। लेकिन कोई एक स्टॉक में अगर आप एक साल के लिए दो साल के लिए होल्ड भी हो जाते हैं ना, तभी आपका पेशेंस वहां पे बरकरार रहेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो इसीलिए मैं आपको बोलता हूँ Stock Market में बहुत बढ़िया से आप स्टडी करके बहुत अच्छा सा गेन ले सकते हैं। पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफिकेशन जरूर रखिए और आगे Stock Market में बहुत बढ़िया सा पोर्टफोलियो ग्रो कीजिए, ठीक है। वीडियो में बने रहने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। अगर चैनल पे नया है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके साथ में आपका पोर्टफोलियो में अगर कोई स्टॉक है तो उसका वीडियो रिलेटेड यहाँ से स्टडी कर सकते हैं। Thank you very much friends for watching this video.